हलो दोस्तों मैं हूँ आरू हूँ और आज हम बात करेंगे एरेक्टाय डिस्फंक्शन के बारे में यानि कि तनाव में कमी लिंग में तनाव में कमी किन कारूनों के वज़े से होती है और क्या है इसका इलाज चले इस पूरे वीडियो में आपको बताती हूँ तो चैनल को ज परान लिंग का अच्छे से तनाव में ना आना ही एरेक्टाय डिस्फंक्शन कहलाता है इरेक्टाय डिस्फंक्शन होने की बहुत सारी और वज़ए भी हो सकती है छले बज़ा बताते है कि क्या क्या किन कारूनों से यह होता है सबसे पहला कारण जो है वह है ब्लड अच्छी नीन नहीं लेना, डिप्रेशन और उसी के साथ आपकी लाइफस्टाइल, आज के लाइफस्टाइल इतनी विजिक हो गई है कि लोग अपने हेल्फ पे ध्यान नहीं देते, जिसके विज से लंबे समय तक काम करना और ये साही चीज़े हो सकती है जो आपके हेल्फ क इशू करती है, यानि कि आपके हेल्फ पर इफेक्ट डालती है, बोडी में बहुत सारी विटामिन्स और न्यूटिशन की कमी के वज़े से भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है, सबसे पहले हैं ओमेगा-3, ओमेगा-3 ज्यसे स्पेशल न्यूट्रियंस जैसे जिंक और बह बहुत सारी ओमेगा-3, गाजा, टमाटल और लसुन इन सारी चीजों का सेवन करना चाहिए, जिसके वज़े से आपका जो हॉर्मोन इंबैलेंस हो चुका है, वो बैलेंस में आजाए ये प्रॉब्लम देले-देले कम हो जाए, इसके सबसे कॉमन मेडिसीन जो है, वो है केम किमिकरा 50MG, जो कि easily किसे भी मेटिकल स्टोर में मिल जाती है और आप इसके बारे में ज्यादाश सी ज्यादा जानकारी लिनी के लिए अपनी डॉक्तर से कंसर्ट कर सकते ही, या उसके बारे में वेबसेट पे नेट पे आप इसके बारे मWar解 know this लिंबीत प्लीज लाइक कर and subscribe my channel